तो 29 तो अच्छा रैंक था। आपको लास्ट ईयर का क्लोजिंग रैंक देखा था आपने?
ये सर पिछले साल तो 36 तक हो गया था, EWS वगैरह लगा।
आपके जनरल कैटेगरी के हो आप,
सर मेरा EWS आ जाएगा।
तो आपको तो IIT Bombay में दो ऑप्शंस हैं, MSc statistics या MSc OR, है ना। आपके पास IIT Kanpur का भी ऑप्शन है MSc statistics, और यही बेस्ट चॉइस है।
yes
बाकी आप NIT Trichy है, तो क्यों NIT जाओगे? तो आपको ये मिलेगा, ये ले लो, MSc statistics मिल जाएगा।
सर, यही क्या पूछना था, यहाँ पे कुछ लड़के हैं ना कॉलेज में, तो वो भी तैयारी किए हैं, उनका भी रैंक अच्छा है, तो उनमें से कुछ लोग कह रहे हैं कि हम तो कानपुर ही प्रेफर करेंगे, जबकि वो उनका रैंक ऐसा है कि वो IIT Bombay जा सकते हैं, फिर भी कह रहे हैं कि कानपुर जाएंगे, तो क्या सोच रहे हैं, ऐसा क्या है कि वो प्रेफर कर रहे हैं?
क्या क्यों जाएंगे? क्वेश्चन ये कि क्यों जाएंगे, क्यों?
हाँ हाँ।
देखो, जिनको आगे PhD करनी है तो जनरली इनका कोर्स रिगरस है, इनका थोड़ा थ्योरेटिकल कोर्स है और हाई लेवल का डिफिकल्टी ज्यादा रहता है यहाँ पे। तो जो लोग PhD अगर फ्यूचर में प्रेफर करना है तो वो लोग यहाँ जाते हैं। मैंने भी कई बच्चों को देखा है, मेरे 2022 बैच का एक देवरिया जाना था, उसके भी 24 रैंक थे 2022 में। तो वो अभी 2022 से लेके 2024 में उसने MSc complete किया कानपुर से, उसको यूएस में किसी यूनिवर्सिटी में PhD मिल गया है। तो पहले से वो डिसाइडेड था उसको PhD ही करनी है, जॉब मतलब नहीं करना है। तो वो भी जा सकता था बॉम्बे में, लेकिन वो बॉम्बे ना लेके उसने कानपुर दिया। तो वो कानपुर से अभी MSc complete किया है और उसको यूएस में अभी PhD मिल गया है। तो अभी वो मई कंप्लीट करके वो यूएस जाएगा PhD के लिए। तो जिसको PhD है ना, कानपुर से लोग PhD यूएस के लिए ज़्यादा जाते हैं, मतलब एक इन्वायरमेंट उस तरह का है वहाँ पे, वहाँ रिसर्च इन्वायरमेंट ज़्यादा है कानपुर में MATHEMATICS डिपार्टमेंट में then Bombay. Bombay में प्लेसमेंट अच्छा है, इस कोर्स का भी बहुत अच्छा प्लेसमेंट है, इस कोर्स का भी अच्छा प्लेसमेंट है। यहाँ JAM MS से भी लोग जा सकते हैं, MS से भी जा सकते हैं। तो यहाँ ऑपरेशन रिसर्च फील्ड आपका हो जाता है, जो थोड़े अलग हो जाते हैं मैथ्स स्टैट्स से। कोर्स तो आएंगे मैथ्स स्टैट्स दोनों को, लेकिन वहाँ ऑपरेशन रिसर्च ऑप्टिमाइजेशन और ये मशीन लर्निंग टाइप का वो सब भी आएगा, वो यहाँ भी आता है। लेकिन दोनों अच्छे कोर्स है। प्लेसमेंट के लिए जाना तो आप यहाँ जा सकते हो। MSc statistics में बहुत अच्छा प्लेसमेंट है बॉम्बे में, अराउंड 90% प्लस बच्चों का प्लेसमेंट हो जाता है, ठीक है ना। जो अप्लाई करते हैं उनमें से 90% लाइक अगर 40 सीटें हैं तो 35 प्लस लोगों का प्लेसमेंट हो जाता है, 2 4 5 छूट जाते हैं, उनके अपने इंटरेस्ट होते हैं, इस वजह से भी ये है। बट आप ये जा सकते हो जो आपको मिल रहा है। तो क्वेश्चन है कानपुर क्यों जाना, रीजन होना चाहिए ना कि कानपुर क्यों जाना है, वजह क्लियर होनी चाहिए। कानपुर का प्लेसमेंट उतना अच्छा नहीं जितना बॉम्बे का प्लेसमेंट है। बॉम्बे से ज़्यादा अच्छा प्लेसमेंट होता है।
Yes sir.
कानपुर के कोर्स थोड़े रिगरस हैं, एब्स्ट्रैक्ट है, उनका ओरिएंटेशन रिसर्च ओरिएंटेड पढ़ाते हैं वो लोग, तो इसलिए यहाँ पे PhD का एक अच्छा ऑप्शन है यूएस में जाने का। यहाँ से भी लोग जाते हैं। मेरी क्लासमेट थी नेत्रा प्रभु, मेरा जूनियर था स्वामीनाथ, तो ये दोनों एक university of Swaminath university of Chicago में है, PhD stats कर रहा है। नेत्रा है यूनिवर्सिटी ऑफ क्या साउथ कैरोलिना में है, उसके साथ मैंने सेशन भी किया था यूट्यूब पे। तो ये लोग भी पहले MSc Bombay से किए, जॉब मिल गया, वेल्स फार्गो में नेत्रा जॉब कर रही, 26-27 लाख का पैकेज था उसका वेल्स फार्गो से, बॉम्बे से ही। उसने 1-2 साल जॉब किया, फिर यूएस शिफ्ट कर गया। स्वामीनाथ भी जॉब कर रहा था। तो कई लोग ऐसे भी हैं जो पहले एमएससी करके जॉब करते हैं, जॉब करके फिर उनको लगता है कि आगे थोड़ा हायर एजुकेशन में जाते हैं। जॉब थोड़ा क्या है, जॉब में ये है कि थोड़ा रिग्रेस रहता है, क्लाइंट यहाँ पे जो ज़्यादा जाता है, पैसे भी बहुत ज़्यादा है जॉब में, ये है। एकेडमिक में देखो, एक नॉर्मल इंसान कोई IIT में प्रोफेसर है तो इनिशियल सैलरी आसपास 1 लाख की रहती है, एंड में जब वो रिटायर हो रहा होगा 30-40 साल बाद तो 2-3 लाख उसकी महीने की सैलरी रहेगी। ये एकेडमिक में बहुत ज़्यादा सैलरी नहीं है। तुम यहाँ जाओगे तो इनिशियल तुम्हारी सैलरी 2-3 लाख की मंथ की हो जाएगी। चलो शुरू में अगर 1 लाख की भी है तो 4-5 साल में तुम 3-4 लाख पे पहुंच जाओगे। तो यहाँ ग्रोथ बहुत ज़्यादा है मनी के मामले में। तो यहाँ आपको टाइम भी देना होता है एक्सपेक्टेशंस, क्योंकि आप क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो तो उनके एक्सपेक्टेशन है, कंपनी के एक्सपेक्टेशन है, उसमें काम करना होता है। एकेडमिक में लोड कम है तो पैसे भी कम है।
यस सर, यही पूछना था ना कि अभी तो मेरा मेन फोकस यही है कि कॉर्पोरेट में चले जाना है प्लेसमेंट लेकर के, लेकिन यही अगर 2 साल बाद एमएससी करने के टाइम, कंप्लीट होने के टाइम अगर मेरा मन रहा कि पीएचडी में एडमिशन लेना है तो वो भी ऑप्शन खुला रहे, इस तरीके से सोच।
यस, और यहाँ पे बॉम्बे में, चूंकि मैं खुद IIT बॉम्बे से एमएससी STATISTICS किया हूँ, तो यहाँ एक और ऑप्शन है। थर्ड सेमेस्टर जब आप कंप्लीट करोगे, मतलब मैं आपको बताता हूँ, आप जाओगे जुलाई 2024 में एडमिशन लोगे तो जुलाई 2025 में आपका एक साल कंप्लीट होगा।
यस।
जुलाई 2025 से लेके दिसंबर 2025 तक, सो दिसंबर 2025 में आपके पास दोनों रास्ते ओपन रहेंगे वहां पे बॉम्बे में। मतलब IIT बॉम्बे वाले इस एमएससी को आप डुअल डिग्री में कन्वर्ट करवा सकते हो। आप, मेरी क्लासमेट है अंकिता धरगर, मेरी क्लासमेट थी, तो उसको भी एक्सेंचर में वो मिला था बॉम्बे के थ्रू इंटर्नशिप की, उसको जॉब का भी ऑफर था, लेकिन उसने जॉब ज्वाइन करने से मना कर दिया, उसने यहीं पे पीएचडी कंटिन्यू कर लिया बिना NET GATE निकाले। आप इस एमएससी को एमएससी प्लस पीएचडी में कन्वर्ट करा सकते हो दिसंबर 2025 में, मतलब थर्ड सेमेस्टर के एंड में। लेकिन इसकी कंडीशन ये है कि आपका सीजीपीए 7.5 से ज्यादा होने चाहिए आउट ऑफ 10। तो आपका उनका प्रोसेस है, आप उनका इंटरव्यू दो, इंटरव्यू के थ्रू अगर उनको लगेगा आप सुटेबल हो तो आपको सीधा वो एमएससी प्लस पीएचडी में कन्वर्ट कर देंगे। उसी दिसंबर 2025 में आपके पास प्लेसमेंट का ऑप्शन होगा, क्योंकि IIT में थर्ड सेमेस्टर के एंड में प्लेसमेंट हो जाता है, तो दिसंबर 2025 में प्लेसमेंट सीजन आपका चलेगा। अभी इस दिसंबर में आपके सीनियर का चलेगा। तो हर साल दिसंबर में IIT में प्लेसमेंट सीजन चलते हैं। तो इसमें दोनों ऑप्शन आपके पास होंगे, या तो आप पीएचडी में स्विच कर लो IIT बॉम्बे में ही, या आप प्लेसमेंट में चले जाओ, प्लेसमेंट लेके आगे निकल जाओ। दोनों ट्राई कर सकते हो, बाद में आप एक चूज कर लो, तो इस तरह से भी है। तो दोनों ऑप्शंस हैं। तो एक पीएचडी बॉम्बे से ही कर लो या पीएचडी दूसरी जगह से भी कर सकते हो। आप IIT बॉम्बे से मान लो एमएससी किए, आपके सीजीपीए 8+ बनाते हो आप 10 में से IIT बॉम्बे में, आपका मन है कानपुर से पीएचडी करने का, तो बिना NET GATE निकाले आप कानपुर में सीधा इंटरव्यू दो, और आपको उसी बेसिस से पीएचडी मिल सकता है अगर इंटरव्यू में आपने अच्छा परफॉर्म किया तो, बिना NET GATE का। तो ये इंटर IIT स्कीम है ये कि एक IIT से दूसरे IIT में किसी को पीएचडी करने जाना है, आपने एक IIT से एमएससी किया, आपके सीजीपीए 8 से ज़्यादा है, तो आप दूसरी IIT में बिना NET GATE निकाले सीधा इंटरव्यू देके आप पीएचडी एडमिशन ले सकते हो। अभी ये मेरा स्टूडेंट था अर्पण सन्याल, उसने अभी IIT तिरुपति से एमएससी किया MATHEMATICS एंड STATISTICS में, उसके सीजीपीए अच्छा था, वो अभी IIT गुवाहाटी से पीएचडी कर रहा है। तो इस तरह से है।
IIT sir CGPA maintain करना कितना मतलब इजी या मुश्किल ऐसा है, कितना हो सकता है?
नहीं, बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि वहां बहुत मुश्किल होता है। जैसे मेरे IIT दिल्ली में सीजीपीए थे 6.06 आउट ऑफ 10, IIT Bombay में मेरे सीजीपीए हैं 7.59 आउट ऑफ 10। मतलब, और मैं एक एवरेज बच्चा हूँ, IIT दिल्ली में बहुत बिलो परफॉर्मर था, यहाँ मैं एवरेज था, क्योंकि IIT में 8 सीजीपीए बनाना is a big challenge.
Yes sir.
तो वहाँ मतलब आप जाओगे इनिशियली तो आपके एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस होता है, क्योंकि वहाँ आप जब जा रहे हो आप अच्छे रैंक ले गए, बाकी बच्चे भी अच्छे रैंक वाले हैं, तो अब उनके बीच ही कंपटीशन होता है, तो वहाँ फिर रैंकिंग हो जाएगी। आप देखोगे आपके अच्छे रैंक है, आपसे खराब रैंक वाले वहाँ अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो ऐसा भी सिचुएशन आता है वहाँ पे। तो क्योंकि वो मैटर नहीं करता JAM में क्या रैंक है, मैटर करता है आपने चीज़ों को कितना ज़्यादा समझा है।
Yes sir.
वहाँ सब्जेक्टिव पेपर होते हैं एमएससी सेमेस्टर कोर्सेज में, तो वहाँ पे अलग पैटर्न है। वहाँ एक लाइक क्लास टेस्ट होगा, 10 मार्क्स का क्लास टेस्ट होता है, फिर मिड सेम एग्जाम होते हैं, mid semester exam, end semester exam, इस तरह से एग्जाम होते हैं। तो वहाँ पेपर थोड़े डिफिकल्ट बनाए जाते हैं, तो हर बच्चा स्ट्रगल कर रहा होता है पास करने को वहाँ पे। एट the end पास सब हो जाते हैं, 2-4 बच्चे फेल होते हैं वहाँ भी, उनका बैक लगता है, जैसे कॉलेज में वहाँ भी बैक लगता है आईआईटीज में। तो कुछ बच्चे आप देखोगे 2 साल की एमएससी 3 साल में भी करते हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे भी वहाँ होते हैं कि जो 2 साल में क्लियर नहीं कर पाते हैं पेपर, जहाँ फेल हो गए तो वो तीसरे साल में जाके बाकी पेपर कंप्लीट करते हैं, ऐसे लोग भी हैं। तो ये सब भी है, लेकिन IIT में मुश्किल है, लेकिन मुश्किल डरना कि आप ट्राई करो ना। और जो बच्चा अच्छा रैंक लाता है, अच्छे मार्क्स लाते हैं, वो जैसे मैं नेत्रा प्रभु का नाम लिया, नेत्रा मेरी क्लासमेट थी, उसके अराउंड सीजीपीए 9+ है, वो सेकंड टॉपर क्लास की थी, सो 9 पॉइंट समथिंग होगा आउट ऑफ 10, उसे मेरे 7.59 उसके 9 है, उसके बाकी और 2-4 बच्चे और जिनके 9+ हैं। तो वो तो डिपेंड करता है आपके परफॉर्मेंस पे, क्योंकि मैं एवरेज बच्चा हूँ इसलिए मैं एवरेज परफॉर्म किया। आप अगर अच्छा वहाँ मेहनत करोगे, अच्छा वो करोगे, तो आप अच्छा परफॉर्म करोगे। तो ये वहाँ जाने के बाद डिसाइड होगा कि उनके एक्सपेक्टेशंस क्या है और आपका लेवल क्या है, कितना मीट कर पाते हो आप, तो वहाँ मेहनत करके समझ आएगा।
Yes. Thank you sir.
Ji thank you. तो आप चूज कर लो, आपको जो भी लगता है, क्या डिसाइड कर रहे हो आप।
Sir मुझे तो कॉर्पोरेट में ही अभी दिख रहा है, तो सोच रहे हैं बॉम्बे ही अच्छा है।
हाँ हाँ, बॉम्बे जाओ, ये बेटर रहेगा। बॉम्बे बीएससी क्या है तुम्हारा, STATISTICS में है?
Yes sir, BSc STATISTICS honours.
हाँ STATISTICS honours है ना, फिर तो ठीक है। STATISTICS ऑनर्स यहाँ थोड़ा इजी भी रहेगा क्योंकि कोर्सेज पढ़े हुए मिलेंगे, क्योंकि इसमें जाओगे तो नया नया कोर्सेज मिलेगा वहाँ पे, थोड़े से ऑपरेशन रिसर्च वाले, तो उसमें चैलेंज आएगा। इधर Kanpur में है कोर्सेज लेकिन वहाँ रिगरस होगा, लेकिन कानपुर में फिर वो प्लेसमेंट उतना अच्छा नहीं है।
Yes sir.
मेरे भी कुछ बच्चे वहाँ थे 2022 बैच के ही, कुछ का प्लेसमेंट हुआ नहीं है, कुछ का हुआ भी है तो जैसे तैसे हुआ है। कानपुर में 7 8 9 10 लाख का है जनरली, कुछ बच्चे को जानता हूँ मैं, तो इस तरह से है। तो बॉम्बे ठीक है, बॉम्बे टॉप IIT, वहाँ जाओगे, लोगों से मिलोगे, तुम्हारी सोच का एक लेवल बहुत इंप्रूव होगा, बहुत अच्छा एक्सपोजर होगा। उसके बाद आगे तो बहुत रास्ते हैं, मतलब कहते हैं कि स्काई is the limit, वो वाली चीज़ें हैं पहुँचने के बाद बहुत Options.
Yes.
तो आगे जाओ, बॉम्बे एडमिशन लो, बॉम्बे में से STATISTICS में। बाकी और कभी कोई ज़रूरत पड़े तो आप फिर बात करना। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं बॉम्बे में, तो आप जानते भी होंगे, नहीं तो किसी का कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए तो भेज दूंगा। बहुत सारे बच्चे बॉम्बे में ऑलरेडी हैं अभी जो सीनियर है, तो आपको मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है।
Yes.
आप बात कर सकते हो, तो उनका क्या रहा कैसे रहा, तो आप उनसे डिस्कस कर सकते हो, ये है, ठीक है।
Yes sir, यहाँ बीएचयू से दो तीन लोग गए थे तो उनसे भी बात किया है, वो भी कह रहे हैं कि हाँ।
हाँ, आदित्य पाल जैसे है, अमित है, तेरा रैंक वाला क्या नाम था मैं भूल गया, हाँ वैभव, बिथल वैभव, तो ये लोग हैं ना, तो ये लोगों से भी बात कर सकते हो, ये सब कांटेक्ट में है मेरे, बातचीत होती है मेरी इनसे, तो ये लोग से आप बात कर सकते हो, ठीक है।
वैभव। यस।
ठीक है ना, चलिए thank you.
ठीक है सर, thank you sir.
हाँ।